मिथुन राशि बड़ी सफलता का योग अब बन चुका है। आपके एकादश भाव के स्वामी, आपके लाभ के स्वामी मंगलदेव का राशि परिवर्तन अब होने वाला है 10 नवंबर दोपहर दो बजकर बाईस मिनट पर, जो कि मंगलदेव कन्या राशि से निकल जाएंगे और तुला राशि में प्रवेश करेंगे। आपकी राशि से चौथे स्थान से निकलकर पांचवें स्थान में आ जाएंगे और तुला राशि में होंगे। बड़ा ही जबरदस्त शुभ समय और भाग्यशाली समय मिथुन राशि वालों के लिए शुरू होने वाला है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मंगलदेव आपके ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, जो कि आपके लाभ में वृद्धि करते हैं और धन अपने आप जुड़ने लगता है। मंगलदेव आपके छठे भाव के स्वामी हैं, जो कि आपके शत्रुओं का नाश करते हैं, मुकदमेबाजी में आपको जीत दिलाते हैं और सरकारी कामों में भी सफलता प्राप्त होती है। सफल यात्राओं का योग भी मंगल की कृपा से आपके लिए बनता है। इसके अतिरिक्त मंगलदेव की कृपा से डेली इनकम भी अच्छी रहती है और व्यापार कारोबार भी फलता फूलता है। मंगलदेव की कृपा से आपके करियर में आने वाली समस्याएं भी समाप्त होती हैं। दोस्तों, मंगल की शुभ स्थिति इस समय में आपको संतान सुख दिलवाएगी। पुत्र सुख की प्राप्ति मिथुन राशि वालों को हो सकती है और इसके साथ-साथ आपकी लव लाइफ पर इसका गहरा असर पड़ेगा। लव और रोमांस में इंटरेस्ट रखने वालों के नए रिश्ते, नए संबंध भी इस समय में कायम होंगे और आपस में प्यार और विश्वास भी बढ़ेगा। आपस में आप देखेंगे कि मौज मस्ती से भरा ये समय बहुत ज़्यादा आपको पसंद आने वाला है और बहुत ज़्यादा आपका मन इस समय में खुश रहेगा। लव लाइफ बहुत अच्छी होगी। शिक्षा के क्षेत्र में भी स्टूडेंट्स बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे और हर तरीके से हर कंपटीशन में, एग्ज़ाम्स में आपका प्रदर्शन बहुत अच्छा होगा। मंगलदेव आपके चौथे भाव से अब निकल जाएंगे। घर परिवार में सुख शांति अब बनेगी और जमीन जायदादी कामों में अब सफलता का योग बनने लगेगा। इसके अतिरिक्त शेयर्स में प्रॉफिट होना, सट्टे लॉटरी का काम करने वालों को फायदा मिलना और अचानक से धन लाभ आपको होगा। गुप्त धन की प्राप्ति मिथुन राशि वालों को इस समय में होगी और पुराने उधार की वापसी होगी, पुराने कर्ज समाप्त होंगे और रुका हुआ धन निकलवाने में आप अब कामयाब होंगे। मित्र अब आपके बढ़ने वाले हैं और मित्रों की मदद से आपके मनपसंद काम अब बनने वाले हैं। दोस्तों, यह समय मिथुन राशि वालों की ज़िंदगी का एक खुशहाल समय होगा और मंगल कन्या राशि से तुला राशि में प्रवेश करेंगे, जिस वजह से आने वाला समय आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और खुशनुमा होगा। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें।